हलो गाईज पंचाल डिजाइन वर्ड यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं मेरा नाम है दिनिश पंचाल और आज हम इस वीडियो में घर के लिए 11 एसे दरवाजों की डिजाइन देखेंगे जो आप कम बजट में एक अच्छी डिजाइन के साथ यदि आपको अच्छी लगे तो वीडियो में लाइक कॉमेंट और शेयर भी अवश्य करें साथ ही हम इस वीडियो में आपको दरवाजों की जो किमत बताएंगे एक डिजाइन के अधार पर बजट को सुनिचित करने के लिए आपको बताए जाएगे सही किमत आप अपने नजदी की गाव या सिटी में किसी फेबरीकेटर से अवश्य कोंटेक करें ताकि आपको उन दरवाजों की सही किमत का पता चल सकें तो आई दोस्तों वीडियो की सुरुआत करते हैं यहाँ दरवाजा लोहे का बना हुआ है और इसको आप as a single door भी यूज़ कर सकते हैं इसकी किमत 10,000 रुपिये से लेकर 11,000 रुपिये के आसपास हो सकती है यहाँ भी लोहे काई बना हुआ एक जालीदार दरवाजा है इसके साथ लकडी का दरवाजा अवश्य बनवाए इसकी किमत 9,000 रुपिये के आसपास हो सकती है यहाँ एक लोहे काई बना हुआ दरवाजा है लेकिन आप इसको एज़े इंडोर के लिए बनवाए तो साही रेगा इसकी किमत 9,000 रुपिये के आसपास हो सकती है यहाँ एक लोहे काई बना हुआ एज़े सिंगल डोर है लेकिन इसके साथ लकडी का दरवाजा अवश्य बनवाए यदि आउटडोर के लिए बनवाते हैं तो इसकी किमत 9,000 रुपिये के आसपास हो सकती है यहाँ लोहे का एक शांदार दरवाजा है इसको आप एज़े आउटडोर के लिए भी बनवा सकते हैं इसकी किमत 12,000 रुपिये के आसपास हो सकती है यहाँ लोहे का एक अती सुन्दर दर्वाजा है इसकी किमात 13,000 रुपय के आसपास हो सकती है और इसको आप एजे आउट्डोर के लिए बनवा सकते हैं यहाँ भी एक बहुती शानदार और सुंदर दर्वाजा है इसकी किमत दस अजर रुपे के आस्पास हो सकती है लेकिन इसके साथ लकडी का दर्वाजा आवश्य बनवाई यहाँ भी एक बहुत ही शांदर लोहे काई बना हुआ दर्वाजा है इसकी केमद 12,000 रुपय के आसपास हो सकती है लेकिन इसके साथ लकडी का दर्वाजा आवश्य बनवाई यह भी सेम देशा ही दर्वाजा हैं लेकिन थोड़ा डिजाइन में डिफरेंट है इसकी केमद 12,000 रुपय के आसपास हो सकती है और इसके साथ भी लकडी का दर्वाजा होना आवश्य बनवाई तो भी चलेगा इसकी केमद 13,000 रुपय के आसपास है यह भी एक बहुती सुंदर और सिंपल दर्वाजा है इसकी केमद 11,000 रुपय के आसपास हो सकती है इसके साथ लकडी का प्लाई का दर्वाजा आवश्य बनवाई पंचाल डिजाइन वाट यूटूब चैनल पर वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी गुट बाई